और विस्तार से खबरों पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले Mohan Cabinet का जिक्र, और जल्द ही Suspense खत्म होने वाला है क्योंकि इंतजार किया जा रहा है उन नामों का जो कि मंत्रिमंडल का हिस्सा होंगे। अब सूत्रों के हवाले से यह भी जानकारी कि दो से तीन दिनों में कैबिनेट विस्तार संभव है। आपको बताएं कि Delhi भी मंत्रिमंडल की सूची भेजी गई है। इस प्रकार की खबरें जरूर है कि मंत्रिमंडल में जिन भी शहरों जिन चेहरों को शामिल किया जाना है उन्हें लेकर एक सूची तैयार की गई। अनुभवी और नए चेहरों का मेल मंत्रिमंडल में हो सकता है, ये भी सूत्रों के हवाले से जानकारी लगी थी। लेकिन अंतिम मोहर Delhi में ही लगेगी और इसीलिए राष्ट्रीय नेताओं को सूची भेजी जा चुकी है। जैसे ही मोहर लगती है फौरन प्रदेश में निर्णय हो पाएगा और फौरन प्रदेश में ऐलान की स्थिति भी आप देखेंगे। बीजेपी की तरफ से खबर इस प्रकार की कि ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा, दो से तीन दिनों में कैबिनेट को लेकर जानकारी सामने होगी। कौन कौन से प्रमुख चेहरे शामिल किए जाएंगे इस पर तमाम अटकलें हैं। मोहन के संभावित मंत्री कौन हो सकते हैं ये भी हम आपको बॉटम लाइन पर दिखा रहे हैं, क्योंकि लगातार ये कहा जा रहा है कि अनुभवी चेहरे होंगे लेकिन नए चेहरों को भी जगह दी जाएगी। तो कई पॉसिबिलिटीज, चूंकि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान तीनों ही राज्यों में सीएम और डिप्टी सीएम्स को लेकर आपने परिवर्तन की स्थिति देखी है। हो सकता है कि मंत्रिमंडल में भी इसी प्रकार के परिवर्तन को आप महसूस करें। तो जल्द ही Mohan Cabinet का जो Suspense है वो खत्म होने वाला है। सहयोगी शैलेंद्र हमारे साथ जुड़ रहे हैं। शैलेंद्र, बताइएगा, क्या पुख्ता हो चुकी है खबर कि दो से तीन दिनों में कैबिनेट विस्तार संभव?
देखिए, अभी केवल जो सूत्र है वो इस बात की जानकारी दे रहे हैं कि जिस तरीके से शपथ ग्रहण हुआ, शपथ ग्रहण के बाद जो है संभावित मंत्रियों की सूची Delhi भेजी जा चुकी है और Delhi से ही अप्रूवल मिलने के बाद अंतिम निर्णय हो पाएगा। हालांकि ये जरूर बताया जा रहा है कि कुछ पुराने चेहरों को इस मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा। वहीं कुछ जिस तरीके से तीनों राज्यों में मुख्यमंत्री को लेकर फैसला हुआ, उसी तरीके से कुछ ऐसे चेहरे भी मंत्रिमंडल में सामने आ सकते हैं जो आपको चौंका सकते हैं। कई नए चेहरे को मौका मिल सकता है, युवा चेहरों को मौका मिल सकता है। देखिए, मध्य प्रदेश में बारह मंत्री के आसपास है जो चुनाव हारे और ऐसे में उनकी जगह नए मंत्रियों को शामिल किया सकता है। नए यानी जो पहली बार के विधायक है या जो दूसरी बार के विधायक है, ऐसे लोगों को इस मंत्रिमंडल में जगह मिल सकती है। इसके साथ ही कई पुराने मंत्रियों की भी छुट्टी होने की बात सामने आ रही है और बताया यह जा रहा है कि कई और सीनियर विधायक हैं जो लंबे समय तक मंत्रिमंडल में जगह नहीं पा पा रहे थे, ऐसे मंत्रियों को अब ऐसे विधायकों को अब मंत्रिमंडल में जगह दी जाएगी। यानी जो लोग लंबे समय से मंत्रिमंडल के इंतजार में थे उन लोगों को मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा और जो लोग लंबे समय से मंत्रिमंडल में टिके हुए थे, देखिए पांचवी बार की बीजेपी की सरकार हो चुकी है और कई लोग ऐसे हैं जो लगातार मंत्रिमंडल में स्थान बनाए हुए थे, तो ऐसे लोगों को बाहर का रास्ता भी इस बार दिखाया जा सकता है। जिस तरीके से ये देखने में आ रहा है कि एक नई टीम जो है वो पूरी तरीके से खड़ी की जा रही है, तो ऐसे में बहुत अधिक संभावनाएं और युवा चेहरों पर है, क्योंकि युवा चेहरे जो है वो इस बार काफी संख्या में जीत कर भी आए, तो ऐसे लोगों को जो है जगह मिल सकती है। लेकिन अंतिम निर्णय कब होगा ये अभी कह पाना बहुत जल्दी होगा, लेकिन जो सूत्र है वो बता रहे हैं कि एक सौ दो दिन में जो है वो मंत्रिमंडल का की स्थिति जो है वो साफ हो जाएगी। क्योंकि देखिए अठारह तारीख से विधानसभा सत्र शुरू हो रहा है, ऐसे में सभी विधायक जो है वो राजधानी Bhopal में मौजूद रहेंगे, तो संभावना इस बात की भी जता रही है कि मंत्रिमंडल का विस्तार भी इन विधानसभा सत्र के दौरान भी हो सकता है। जी।
हम्म यानी कि चौंकने के लिए हम तैयार रहे शैलेंद्र, हो सकता है कि कुछ नए चेहरे भी इंट्रोड्यूस किए जाएं। बहुत शुक्रिया आपका शैलेंद्र फिलहाल ये जानकारी साझा करने के लिए। तो आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश में मोहन राज और उसके साथ ही मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर अटकलें तेज। लोगों को इंतजार है कि मोहन मंत्रिमंडल का, जिसमें ग्वालियर चंबल संभाग के कई विधायकों के नाम पर चर्चा चल रही है, आखिर कौन वहां से शामिल होता है।
मध्य प्रदेश में नई सरकार के बाद अब मंत्रिमंडल को लेकर चर्चा तेज हो गई है। इस बार ग्वालियर चंबल से जीते विधायकों को मंत्रिमंडल में शामिल होने की उम्मीद है। इससे पहले चंबल इलाके से दो फेज सीएम की चर्चा में थे, लेकिन उनकी आस पूरी नहीं हो पाई। ऐसे में अब मंत्रिमंडल को लेकर जीते हुए विधायकों को पार्टी से उम्मीदें हैं। सबसे पहले बात उनकी करते हैं जो सबसे आगे हैं। ग्वालियर विधानसभा से प्रद्युम्न सिंह तोमर, ग्वालियर दक्षिण से नारायण सिंह कुशवाहा, मुरैना जिले की सुमावली विधानसभा से ऐंदल सिंह कसाना, भिंड विधानसभा से नरेंद्र कुशवाहा, मेहगांव विधानसभा से राकेश शुक्ला, शिवपुरी विधानसभा से देवेंद्र कुमार जैन और कोलारस विधानसभा से महेंद्र सिंह यादव मंत्री पद के दावेदार बताए जा रहे हैं। इसके अलावा करेरा विधानसभा से रमेश खटीक, गुना विधानसभा से पन्नालाल शाक्य और अशोकनगर जिले से मुंगावली विधानसभा से ब्रजेंद्र सिंह यादव भी मंत्री पद की रेस में हैं। बीजेपी के कई नेता ऐसे भी हैं जो कांग्रेस के बड़े नेताओं को हराकर विधानसभा पहुंचे हैं। ऐसे में ये नेता भी मंत्रिमंडल के लिए बड़े दावेदार माने जा रहे हैं। भितरवार विधानसभा से मोहन सिंह राठौर ने कांग्रेस के पूर्व मंत्री और चार बार के विधायक लाखन सिंह को हराया। लहार विधानसभा से अमरीश शर्मा उर्फ गुड्डू साल उन्नीस सौ नब्बे से लगातार विधायक और नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह को हराया है। पिछोर से प्रीतम लोधी जीते हैं। ये सीट कांग्रेस का अभेद किला मानी जाती थी।
लेकिन चूंकि पहले भी ग्वालियर चंबल संभाग को अच्छा प्रतिनिधित्व मंत्रिमंडल में मिला था, तो इस बार भी मुझे लगता है कि अच्छा प्रतिनिधित्व मिलेगा। और इस अंचल का निवासी होने के नाते मेरी अपेक्षा भी है, मेरी आशा भी है और आग्रह भी है कि इस क्षेत्र के विकास के लिए मंत्रिमंडल पर्याप्त स्थान यहाँ से मिले।
उधर कांग्रेस का कहना है कि ग्वालियर चंबल में कामयाबी के बाद उम्मीद थी कि बीजेपी यहां से सीएम बनाएगी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। अब उम्मीद यह है कि मंत्रिमंडल में ग्वालियर चंबल को अच्छा प्रतिनिधित्व मिलेगा।
जी जी उम्मीद तो मुख्यमंत्री की भी थी। ग्वालियर से नरेंद्र सिंह तोमर जी थे, सिंधिया जी थे। काफ़ी आशा थी कि ग्वालियर चंबल क्षेत्र से कोई मुख्यमंत्री होगा तो कुछ डेवलपमेंट होगा, क्योंकि पिछले बीस सालों में ग्वालियर चंबल क्षेत्र लगातार अन्य क्षेत्रों से पिछड़ता जा रहा है। अब नए मुख्यमंत्री बने हैं, नए मुख्यमंत्री हैं तो उम्मीद की जाती है कि ग्वालियर चंबल से भी नए लोगों को मौका दिया जाए।
ग्वालियर चंबल अंचल से साल दो हज़ार बीस में नौ मंत्री बनाए गए थे, जिनमें चार कैबिनेट मंत्री और पांच राज्य मंत्री शामिल थे। दो हज़ार अठारह की तुलना में इस बार बीजेपी ने ग्वालियर चंबल में रिकॉर्ड अठारह सीटों पर जीत दर्ज की है। ऐसे में यहां से सात से दस मंत्री बनाए जा सकते हैं। हालांकि फैसला आलाकमान को करना है। सुशील कौशिक, news eighteen, Gwalior.
और अगली खबर नरसिंहपुर से, जहां युवती की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। हत्या का सी सी टी वी फुटेज सामने आ चुका है। युवती के साथ आरोपी चल रहा था, गोली मारकर भागता हुआ सी सी टी वी फुटेज में नजर भी आया। जबलपुर में नौकरी करती है युवती। आपको बताएं कि अमरावती एक्सप्रेस से गोटेगांव अपने घर लौट रही थी। बीस साल की युवती जिसके साथ ये घटना हुई, सिंधी कॉलोनी शीतल धर्मशाला के पास की पूरी घटना। नरसिंहपुर से बड़ी जानकारी आपके साथ साझा करें। तस्वीरें आप देखिए नरसिंहपुर की, किस प्रकार खुलेआम इस तरह की वारदात को अंजाम दिया गया। बीस साल की युवती जो कि अपने घर वापस लौट रही थी, उसी दौरान गोली मारकर हत्या कर दी जाती है। ये सी सी टी वी फुटेज जो बताता है कि आरोपी निरंतर इस युवती के साथ चल रहा था, आगे चलकर इस युवती को गोली मारता है, वहां से फरार हो जाता है। जबलपुर में कार्यरत थी युवती और अमरावती एक्सप्रेस से गोटेगांव अपने घर वापस लौटी थी, लेकिन उसी दौरान एक व्यक्ति जो उसका पीछा निरंतर करता रहा, उसके बाद गोली मारी और वहां से लौट गया। सहयोगी आशीष हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आशीष, क्या रहा पूरा घटनाक्रम और क्या वजह स्पष्ट हो पाई अभी तक?
जी अवंतिका, अभी तो इस मामले में जब हमने एस डी ओ पी से बात की है तो उन्होंने बोला है कि प्रेम प्रसंग इस मामले में हो सकता है, जिसके चलते ये मामले को पूरा रूप दिया गया है। रात में लगभग दस बजे अमरावती एक्सप्रेस से जब ये एक लड़की उतरी है और उसके बाद जब घर पहुंच रही थी, इस बीच कोई उसके साथ चलता रहा और सेवक ने कुछ समय पैदल चलते चलते जिस तरह से सी सी टी वी फुटेज में भी दिखाया गया है, चलते चलते गोली मार दी और उसकी वहीं स्पॉट पे मौत हो गई है।
हम्म
इसके बाद नरसिंहपुर से एस पी और एडिशनल एस पी और पुलिस के तमाम लोग गोटेगांव पहुंचे हैं। रात भर से तलाशी अभियान जारी है। इसकी शिनाख्त कर ली गई है कौन है आरोपी और उसकी पुलिस से जो बात हुई है वो जल्द ही गिरफ्तार होगा।
ठीक है, उम्मीद है कि गिरफ्तारी जल्दी हो। आशीष, ये भी बताइएगा क्या परिजनों से बातचीत हो पाई है? चूंकि अगर आशंका प्रेम प्रसंग को लेकर है तो कहीं ना कहीं कोई सबूत?
जी अवंतिका, अभी तो जो हालात है परिजनों की, बीस साल की होती है बिल्कुल घर में, और कहीं ना कहीं जैसे जिस तरह से बताया जा रहा है कि गोटेगांव से जबलपुर सर्विस करने या नौकरी करने जाती है, तो कहीं ना कहीं एक घर के लिए जो आर्थिक स्थिति है उसको लेके भी अपन कह सकते हैं कि सेल्फ डिपेंड तो थी ही, घर के लिए भी कोई धन धन या आर्थिक स्थिति में मजबूती देने वाली होगी। तो कहीं ना कहीं घर की जो स्थितियां हैं, परिवार की स्थितियां हैं, बिल्कुल कल आप देख सकते हैं फुटेज में भी दिखाई दे रहा है, बिल्कुल हालात ऐसे हैं कि उनसे बात कर पाना संभव नहीं हो पा रहा है, कुछ बोल भी नहीं पा रहे हैं परिजन, बस रोते रहे, सिसकते रहे, चीखते चिल्लाते रहे।
हम्म
लेकिन अब जब आज पी एम होना है, पी एम होने के बाद बहुत सारी चीजें साफ हो पाएंगी, किस तरह से कौन सी गोली है, कौन सा कट्टा है, कैसे फायर हुआ है और कैसे उसकी मौत हुई है, ये सब बहुत सारी चीजें जो साफ होना बाकी है अभी।
और बहुत गंभीर ये मामला आशीष, चूंकि सीधे कानून पर भी सवाल उठेंगे किस प्रकार से बहुत आसानी से अपराधी पहुंचता है, गोली मारकर फरार हो जाता है और आम सड़क है मुझे लगता है, इसके बावजूद किसी की मौजूदगी नहीं।
निसंदेह बिल्कुल ये बड़ी बात है कि जिस तरह से महिलाओं पे अत्याचार की बात लगातार होती रही है और इस तरह से रात के दस बजे चलता हुआ पूरा शहर है, कोई बड़ी ऐसी सुनसान इलाका नहीं है, उसके बाद कोई पीछे करते करते साथ में चलते चलते ऐसा ऐसा भी लग रहा है अवंतिका कि वो कुछ बात भी कर रहा है, जिस तरह से फुटेज में हल्के से दिखाई दे रहा है, तो कुछ बात भी कर रहा है और चलते चलते पांच छह कदम के बाद फायर कर देता है वो और वहां से दौड़ते हुए नजर आ रहा है।
हम्म
तो बिल्कुल बड़ा संगीन मामला, बड़ा अपराधियों में खौफ के लिए हम बात करते हैं तो साफ समझ में आता है कि कैसे पुलिस का, कैसे कानून का खौफ, बेखौफ हो रहे हैं अपराधी और इस तरह से अंजाम दे रहे हैं। तो समझ में आ रहा है कहीं ना कहीं जो कट्टा है या गोली है वो भी कहीं ऐसा समझ में आता है कि आने वाले समय में ये साफ होगा कि वो भी लाइसेंस ही नहीं है।
हम्म ठीक है, चलिए ठीक है, उम्मीद यही कि जल्द ही खुलासा पुलिस की तरफ से भी हो।
तो।
बहुत शुक्रिया आपका आशीष।
हाँ, यहाँ गोटेगांव थाना अंतर्गत एक युवती की मौत की जानकारी मिली थी, जिसके जाके देखने पर मर्डर टाइप घटना लग रही है, जिसके लिए आरोपी लगभग ज्ञात हो गए, तो उसकी तलाश पतासाजी जारी है। प्रयास कर रहे हैं, वजह अभी खुल के सामने नहीं आई, पर संभव तो प्रेम संबंध लेके कुछ चल रहा है सब।
और मध्य प्रदेश में सीएम डॉक्टर mohan yadav के आदेश के बाद प्रशासन एक्शन मोड में नजर आ रहा है। प्रशासन ने कई जिलों में ताबड़तोड़ कार्रवाई करनी भी शुरू कर दी है। एक रिपोर्ट के जरिए देखिए।
मध्य प्रदेश में सीएम mohan yadav ने कार्यभार संभालते ही बड़ा फैसला ले लिया। प्रदेश में खुले में मांस बिक्री पर सख्ती के साथ लाउड स्पीकर पर बैन लगाने के निर्देश दिए। सीएम के इस आदेश के बाद प्रशासन हरकत में आया और कई जगहों पर कार्रवाई की गई। उज्जैन में खुले में मांस बेचने वालों पर नगर निगम की तरफ से कार्रवाई की गई।
रीवा में भी खुले में मांस बेचने वालों के खिलाफ नगर निगम अमला उतरा और खुले में मांस बेचने वालों को कड़ी हिदायत दी गई और शुक्रवार से खुले में मांस बेचने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की बात कही गई।
शासन के कल निर्देश हुए कि खुले में मांस खुले में मांस की बिक्री नहीं की जाएगी, उसी तारतम्य में आज कार्रवाई की जा रही है। इनको आज समझाइश दी जा रही है और कल से कार्रवाई की जाएगी। शासन के स्पष्ट निर्देश हैं कि खुले में मांस का विक्रय न करें, जिनको करना अपनी दुकान के अंदर करें। कल से इनकी दुकान में चलानी कार्रवाई करेंगे।
जो बिगड़ जो लाइसेंस धारी वही भर बेचे, बिगड़ लाइसेंस वाले भी नहीं बेचे।
हाँ, न बेचेंगे।
वहीं अशोकनगर में तेज आवाज को लेकर प्रशासन एक्शन में दिखाई दिया। यहां चार डी जे संचालकों के खिलाफ कार्रवाई की गई, साथ ही उनका डी जे भी जब्त किया गया। ये कार्रवाई देर रात तक डी जे बजाने पर की गई। मोहन सरकार के दो बड़े आदेश पर प्रशासन का एक्शन लगातार जारी है। आगे भी इसी तरह की कार्रवाई देखने को मिलेगी। Bureau report, news eighteen.
और चलिए अब मध्य प्रदेश विधानसभा की चर्चा करेंगे। नई विधानसभा का सत्र अठारह दिसंबर से शुरू होने जा रहा है, इक्कीस दिसंबर तक ये सत्र चलेगा और विधानसभा के सत्र को लेकर अधिसूचना जारी कर दी गई है। इसमें अठारह से इक्कीस दिसंबर तक नवनिर्वाचित विधायकों को शपथ दिलाई जानी है। बीस दिसंबर को विधानसभा अध्यक्ष का चुनाव होगा और बीस दिसंबर को ही राज्यपाल का अभिभाषण भी आप देख पाएंगे। तो इक्कीस दिसंबर को अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव भी पेश होना है। इससे पहले गोपाल भार्गव प्रोटेम स्पीकर तमाम विधायकों को शपथ दिलाते हुए आपको नजर आएंगे। बहुत खास होने वाला है इस बार, क्योंकि तमाम नए चेहरे जो कि विधायक के तौर पर चुनकर मध्य प्रदेश विधानसभा में पहुंचे हैं। कुछ ना कुछ परिवर्तन की स्थिति आने वाले समय में इन पांच सालों में आप जरूर देखेंगे, जिसकी शुरुआत अठारह से इक्कीस दिसंबर के इस विशेष सत्र के दौरान नजर आएगी। और दूसरी तरफ सीएम डॉक्टर mohan yadav की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। सीएम जेड प्लस सिक्योरिटी में ही रहेंगे। आपको बताएं कि सीएम सुरक्षा में जिनकी सुरक्षा के लिए छत्तीस एन एस जी कमांडोज तैनात किए गए, दो एस पी, दो ए एस पी और चार डी एस पी तैनात रहने वाले। विशेष सुरक्षा बल के जवान भी तैनात रहेंगे। राज्य पुलिस के हथियारबंद जवान भी तैनात रहेंगे और चौदह से अठारह गाड़ियों का सीएम का पूरा कारकेट होगा। बुलेट प्रूफ कार में सवार होंगे सीएम डॉक्टर mohan yadav. अब मुख्यमंत्री के तौर पर जब मध्य प्रदेश में काम कर रहे हैं तो सिक्योरिटी भी भरपूर होनी चाहिए, इसके लिए पहले से ही डिक्लेयर किया गया था और अब ये जो व्यवस्थाएं हैं वो आपको धरातल पर नजर आने वाली हैं। C M doctor Mohan Yadav Z plus security में रहेंगे। कारकेट को लेकर भी पूरी पूरी सूचना, जवान चौबीसों घंटे उनकी सुरक्षा में तैनात रहने वाले हैं।
तो आपको बताएं कि दो एस पी, दो ए एस पी, चार डी एस पी, छत्तीस एन एस जी कमांडोज विशेष सुरक्षा बल के तौर पर सी एम को घेरे रहने वाले हैं। राज्य पुलिस के हथियारबंद जवान भी लगातार तैनात रहेंगे। चौदह से अठारह गाड़ियां सी एम के कारकेड का हिस्सा होंगे। और अब एक खास तस्वीर की बात कर लेंगे। लाडली बहनों ने एक बार फिर से पूर्व सी एम शिवराज सिंह चौहान को भावुक कर दिया। शिवराज सिंह चौहान गुरुवार शाम को विदिशा के बाढ़ वाले गणेश मंदिर दर्शन के लिए पहुंचे थे और इसी की जानकारी जैसे ही लोगों को लगी, फौरन यहां पर लाडली बहनें बहुत बड़ी संख्या में पहुंची। अब शिवराज तुम राज करो, हम तुम्हारे साथ हैं, ये नारे लगने लगे। बहनों का भाई कैसा हो, शिवराज भैया जैसा हो, ये नारे भी सुनाई दिए। इसके बाद महिलाएं शिवराज सिंह चौहान से लिपटकर रोने लगी। ये तस्वीरें भी आप देखिए। शिवराज सिंह भी भावुक हो गए, उनकी आंखों में आंसू आ गए। बहनों का यह अपार प्रेम जो कि रह रहकर अब लगातार सामने आता रहा। मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया शिवराज सिंह चौहान को, इस बात का दुख सबसे ज्यादा लाडली बहनों को ही, और इस बात का परिचय लगातार हर अंतर पर बहनें देती आ रही हैं। लेकिन कल ये तस्वीरें और ज्यादा खास इसलिए भी हो गई कि इस प्रेम को देखकर शिवराज सिंह चौहान भी अपने आप को रोक नहीं पाए, उनकी आंखों में भी आंसू आ गए। और लोकप्रियता का अंदाजा भी आप लगाइए, मुख्यमंत्री का ऐलान हो चुका है, अभी तक जिम्मेदारी तय नहीं हुई है शिवराज सिंह चौहान की, लेकिन ये अपार प्रेम है जनता का जो बीते अठारह सालों से मुख्यमंत्री रहते हुए शिवराज सिंह चौहान ने महसूस किया है और सत्ता या मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटने के बाद भी जनता अपार प्रेम लुटा रही है। प्रत्यक्ष तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। और अब बात राजधानी Bhopal की, जहां पर मोहन सरकार ने पहला बुलडोजर एक्शन ले लिया है। आरोपी फारूक के अवैध निर्माण पर निगम का बुलडोजर चला। आपको बताएं कि फारूक बीजेपी कार्यकर्ता पर हमले का आरोपी है। एन एस ए के तहत कार्रवाई की गई है, लेकिन उसके बाद बुलडोजर एक्शन भी देखने को मिला है। ये सिलसिला बताता है कि शुरुआत अगर हो चुकी है बुलडोजर एक्शन की मध्य प्रदेश में, तो अलग अलग जिलों में ये सिलसिला अपराधियों के खिलाफ जोर पकड़ने वाला है। फिलहाल ये तस्वीरें कार्रवाई की आपकी टीवी स्क्रीन पर। आरोपी फारूक, आपको याद होगा, बीजेपी कार्यकर्ता का हाथ काट दिया था, चुनावी रंजिश से जुड़ा पूरा मामला पूरा मामला था। उसके बाद एन एस ए की कार्रवाई को लेकर जानकारी और अब बुलडोजर एक्शन की ये तस्वीरें।
और मुख्यमंत्री डॉक्टर mohan yadav के आज के कार्यक्रम को लेकर आपको जानकारी दें, आज जयपुर जाने वाले हैं सीएम। दस बजकर पांच मिनट पर Bhopal से वो रवाना हो जाएंगे। राजस्थान के सीएम भजन लाल शर्मा का शपथ ग्रहण समारोह आज है। राजस्थान में आज खास दिन है और इसलिए सीएम डॉक्टर mohan yadav भी शामिल होंगे शपथ ग्रहण समारोह में। दोपहर में वापस राजधानी लौटेंगे। दोपहर करीब पौने चार बजे मंत्रालय में एक बैठक भी होनी है। जनप्रतिनिधियों और कलेक्टर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ये बैठक, जिसमें सीएम डॉक्टर mohan yadav मौजूद रहने वाले हैं। विकसित भारत संकल्प यात्रा की तैयारियों पर चर्चा होगी। शाम पांच बजे पुलिस अधिकारियों के साथ भी सीएम बैठक करेंगे। दिल्ली का जिक्र, संसद स्मोक कांड मामले में फरार चल रहे पांचवें आरोपी ललित झा ने गुरुवार देर रात दिल्ली में सरेंडर कर दिया है। पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। बुधवार को संसद में घुसे युवकों ने जब हंगामा किया तो वहां ललित झा भी मौजूद था, जो बाद में फरार हो गया था। तब से पुलिस उसकी तलाश कर रही थी, लेकिन अब इस व्यक्ति की तरफ से खुद ही सरेंडर किया गया है। अब लगातार गहन जांच होनी है और पतासाजी की जानी है कि आखिर किस मकसद से, किस प्रकार संसद की सुरक्षा में सेंध लगाने की साजिश रची गई। तो दिल्ली का ये सिलसिला आपको याद होगा जिसमें संसद में स्मोक कांड हुआ। तमाम लोग जो कि विजिटर गैलरी में बैठे हुए थे, उनमें से दो लोग संसद में कूद पड़े। उसके बाद जो हड़ हड़कंप मचा, सिलसिला ये कि ललित झा को तलाशा जा रहा था, लेकिन अब इस व्यक्ति ने सरेंडर कर दिया है। और मध्य प्रदेश में नई सरकार बनने के बाद भ्रष्टाचार पर प्रशासन का एक्शन लगातार चल रहा है। दमोह रीवा में लोकायुक्त ने बड़ी कार्रवाई की है। रिश्वतखोरों पर शिकंजा कसा है। दमोह में अंकित सैनी नाम के क्लर्क को दस हजार की रिश्वत देते गिरफ्तार किया गया। रीवा की अगर बात करें तो एस डी एम दफ्तर के बाबू को पांच हजार की रिश्वत देते लोकायुक्त पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। नई सरकार का गठन काम लगातार चल रहा है और एक्शन भी निरंतर जारी है। और उसी प्रकार से आप देख रहे हैं दमोह और रीवा में लोकायुक्त की टीम की कार्रवाई। और इसी के साथ बुलेटिन में इतना ही। देखते रहिए news eighteen.